हेलो बच्चों, जेईई मेन 2024 का क्वेश्चन है, जनवरी का शिफ्ट ट्वेंटी सेवन जैन का शिफ्ट वन का। Two coils have mutual inductance 0.002 Henry. The current changes in the first coil according to the relation I is equal to I naught sin omega t, where I naught जो मैक्सिमम करंट होता है एम्पलीट्यूड दिया हुआ है फाइव एम्पियर एंड ओमेगा दिया हुआ फिफ्टी पाई रेडियन पर सेकेंड। तो maximum value of EMF in the second coil is, है ना, सेकेंड कॉइल में जो मैक्सिमम emf दिया हुआ है वो है पाई बाई अल्फा। यहाँ पर, यहाँ से आपको अल्फा फाइंड करना है, यहाँ पर आपको अल्फा फाइंड करना है। ओके, तो emf का जो फॉर्मूला होता है म्यूचुअल इंडक्शन में, ओके, ये होता है minus M into D I by D T. तो पहले आपको D I by D T चाहिए, तो आप D I by D T find कीजिए। ओके, तो यहाँ पर D I upon D T is equal to, है ना, क्योंकि आई हम लोगों को दिया हुआ I naught sine omega T, तो आप जब इसको आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो देखिए आई नॉट और साथ में ओमेगा आएगा बच्चों, एंड साइन का जो होता है डिफ्रेंसिएशन ये कॉस होता है, तो कॉस ओमेगा टी। ओके, अब आपको एम दिया हुआ है, एम कितना दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है, तो आप सारी वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट कीजिए। तो आई नॉट फाइव है, ओमेगा का वैल्यू फिफ्टी, तो आप रखें फिफ्टी यहाँ पर, पाई इंटू कॉस, ठीक है, और इंटू एम का वैल्यू रखिए zero point zero zero two and cos fifty pi T. अब बच्चों यहाँ पर माइनस साइन तो आएगा ही क्योंकि ये माइनस है यहाँ पर, बट आपसे पूछा है कि कॉस का मैक्सिमम वैल्यू बताइए इसका emf का, है ना। तो emf का आपको मैक्सिमम वैल्यू बच्चों बताना है। तो emf का मैक्सिमम वैल्यू तभी हो सकता है जब कॉस यहाँ पर क्या हो, कॉस यहाँ पर नेगेटिव हो। कॉस क्या हो बच्चों, नेगेटिव हो, है ना, क्योंकि कॉस अगर नेगेटिव होगा तभी जाकर के ये मैक्सिमम हो सकता है, है ना। तो कितना हो जाएगा 250, देखिए 250 पाई नेगेटिव में into zero point zero zero two into इसको माइनस रख दीजिए, उससे क्या होगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अगर इनकेस आप यहाँ पर क्या करते हैं बच्चों, आ, अगर चाहते हैं कि सिर्फ इसका मैक्सिमम वैल्यू वन रखें हम लोग, तो फिर आप इसको यहाँ पे मैग्नीट्यूड लीजिए, है ना, या फिर अगर आप सिर्फ मैग्नीट्यूड लेते हैं, इस माइनस को नहीं लेते हैं बच्चों, ठीक है, तब आपको यहाँ पर क्या रखना है, वन रखना है। बट अगर आप यहाँ पर माइनस साइन लेते हैं दैट मीन्स कि आपको यहाँ पर नेगेटिव रखना पड़ेगा ताकि नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाए। तो अब यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो देखिए ये 500 into pi into zero point zero zero one, okay. तो बच्चों यहाँ से आपको जो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा, और ये माइनस से ये हट जाएगा, तो आपको मिल जाएगा यहाँ से five zero point five pi, that is five pi by ten Then maximum value of emf will be five by pi by two. तो यहाँ से अल्फ़ा जो आपको मालूम होगा बच्चों वो टू हो जाएगा।